नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूटूब चेनल जरधरी क्लासेस में दोस्तों उतराखंट जिल्ला सीरीज में हम यहाँ पे डिसकर्ज कर रहे हैं चमोली जनपत के बारे में चमोली जनपत के अभी तक 3 पार्ट आचुके हैं और यह आज पार्ट 4 है चमोली जनपत का जिसमें हम यहाँ पे डिसकर्ज कर रहेंगे चमोली जनपत के परसिद मेलों के बारे में अभी तक चमौल जनपत के बारे हम बहुत सारी चीज़ों पर डिसकर्स कर चुके हैं और आज ये अंतियम पार्ड है पार्ड फॉर और इसके बाद इसका MCQ प्रैक्टेस सेट आ जाएगा चमौली जनपत का तो चले दोस्तों आज की वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों तो चमौली जनपत में जितने भी परसिद मेले हैं और प्रमुख यात्राय हैं वो सारे हम इस वीडियो में डिसकर्स करेंगे वैसे आज मेप की जरूत तो है नहीं क्योंकि मेप के मादयम से जो अधर चीजें जो समझाने थी आपको जैसे नदी सिस्टम हो गया परसिद मंदिर हो गया वो मैंने आपको मेप के मादयम से समझा दी है तो यहाँ पर आपको सब चीज़े पता चलिए कि कौन सा कहाँ पर है किस इस्थान की लोकिशन कहाँ पर है और यहाँ पर मैं यह बताऊंगे कौन सा मेला कहा लगता है तो वो आपको मैप में खुद देखना है और मैप तो आपके पास जो होगा हमने बना रखा जो तो सबसे पहले यहाँ पर गोचर मेले की बात कर लेता है गोचर आपको पता है कहाँ है चमोली जनपद में है तो गोचर मेला लगता है चमोली जनपद में लगता है आपका गोचर मेला और ये जो गोचर मेला है यह एक प्रकार का ब्यवसाइक मेला है यानि यहाँ पे बहुत सारी खरीदारी होती है काफी दूनों तक यह मेला चलता है बहुत सारी दुकाने यहाँ पे लगती है तो ब्यवसाइक के लिए काफी इंपोर्टन अधि tääर इसलिए इसको ने गोचर मेली की शुरुवात की और इस मेले का आयोजन कब किया जाता है तो 14 से 20 नॉम्मर की बीच इस मेले का आयोजन होता है तो एक तो आपको यह धियान रखना है और आयोजन कब होता है और कहां लगता है यह मेला गोचर में चमोली में दूसरा मेला है यहां पर हरियाल पूड़ा मिला तो यह भी लगता है आपका चमोली जनपद में चमोली जनपद में यह कहां लगता है तो नोटी गाउं में लगता है नोटी गाउं के बारे में आपको आगे डिटेल्स बताऊंगा तो नोटी गाउं में लगता है यहां पर हर्याली पूड़ा मिला और कब ल और वहां पर क्या होता है नंददेगु क्या मान जाता है ध्यानी मान जाता है तो इसलिए यहां पर हरियाली पूड़ा मिला भी क्या है एक ध्यानियों का त्योहार माना जाता है ध्यानियों का उत्सव यहां पर यह होता है हरियाली पूड़ा मिला तो आपको ध्यान रखना ह होता है वहाँ उन कन्याओं को क्या कहा जाता है धियानी कहा जाता है तीसरा जो मेला है वो है तिमुंडा मेला तिमुंडा मेला लगता है आपका चमोरी जनपत के जो सीमट में एक नर्सिंग मंदिर है इसके बारे में नर्सिंग मंदिर के बारे मैंने आपको डिटेल्स है यही नर्सिंग मंदिर तो इसी नर्सिंग मंदिर में जब बदनाध हम के कपाड्ध खुलने वाले होते हैं उस से पहले आयुद किया जाता है ती मुंदा मेला मेला जिस पे अवतरित होता है तो वे क्या करते हैं पर बकरी का कच्चा मांस कच्चा चावर और गुर और तीन घड़े पानी पी जाते हैं तो यह इस मेले की परसीदी है तिमुंडा मेली की वैसे मैं एक एक special वीडियो बना चुका हूं मेलों पर जिसे मैंने गड़वाल के और कुमाओं के सभी परसीद मेलों के बारे में वहां पर जो भी important मेले थे जो exam की द्रिश्चे काफी important है उनके बारे में details चर्चा की थी तो वहां पर मैंने चमुरी जनपत के इस तिमुंडे मेले के बारे वह मारना चारती तो फिर राक्षस ने उनसे चमा याचना मांगी और कहा कि मैं इनको कभी तंग नहीं करूंगा तो माताराणी ने क्या कहा गावालों कहा है कि तुम इसको क्या देना परते एक साल यहां पर इतना एक बकरी का कच्छा मास को देना पड़ेगा चावल देने पड़ेंगे और तीन घड़े पानी गूड यह सारी सामागिरियां उसको परते एक साल देनी होगी तब जाके वो खुस रहेगा और हूँ कभी परिशान नहीं करें तो इस प्रकार से स्टोरी वहां पर मानेताओं के नुसार तो आप पड़ सकते हो सर्च कर सकते हो अच्छ आ और ऑगो यहां पर करता है तो आपको जरूर नहीं हования करनी है तो नोचख को सनजकी है यह लगता है चमयरी जनबत के नोठा में आदिबद्री मंदरी महा अधिबद्री जो की प न स्टोरू में से एक पर्सिधद बद्री है करन प रयाग से अगे यहाँ पर इस चिता ही है मैंने आपको कल मैप की माद्यम से बताया था कहाँ पर है आदिबदरी तो वहीं पर लगता है नोठा कोतिक बैसाक और जेश्ट माँ में इस मेले का आयोजन किया जाता है आच्वा यहाँ पर अठवाड मेला अठवाड का मेला वे आपका चमूर जन्पद में लगता है छटा है कुलसारी मेला तो कुलसारी मेला लगता है थराली ब्लोक के कुलसारी गाउं में आयोजित क्या जाता है कुलसारी मेला सात्वा है उमा काण महोट्साव नवा हैं यहाँ पे रमान महोट्शव तो यह काफी important है most important आप इसको करिएगा क्योंकि काफी परसिद है रमान महोट्शव जो की चमुली जनपत का है और इसको यूनेशको द्वारा रमान महोट्शव को विश्वा धरौहर गोसित भी किया गया है है तो इसलिए ये काफी important हो जाता है तुछ रमान महुच्षब है यह चमोरी जिलिए के सलूर गाउं में बिस संता है वह कुछ अई गाहूं में लगता है लेकिन जो सबसे परसिद्ध रमान महुच्षब हो सलूर गाउं में पर्ञण परतिवर्प कब लोगने Considering Kingdom Juice लिए पर्श्य है तो मोग तो निर्ते को परणादी केलिएं परणान में गाय में मैंसामें ऄड़ियाय्ज कर सकते हैं अलल से आप मियाद कर सक्ते हैं और उत्ताइब किस तो बाकि रम्मान महुत्सव 11 से लगवर 13 दिनों के बीची आयोजित होता है और इसमें रामयान का पाठ किया जाता है यह काफी इंपोर्टन्ट है अब रम्मान महुत्सव में यहाँ पे कुछ प्रमुख निरत्य भी किये जाते हैं जो माल मल है यह एक परसिद निरत्य है किया जाता है कहां किया जाता है रम्मान महुत्सव में ही किया जाता है और इस निरत्य में इस्थाने लोगों और गोर्खों के बीच जो युद्ध हुए जब याँ पे गोर्खा सासन था तो इस्ताने लोगों और गोर्खाों के बीच भी कई युद्ध हुए तो उन युद्धों का वरणान मिलता है इस माल-मल निर्त्य में दूसरा जो निर्तिया है वो है मियोर मुरैन क्या इसका नाम मियोर मुरैन निर्तिया और इस निर्तिया में पहाडों की कठनायों और दैनिक जीवन की परिशानियों को बताए जाता है इन परिशानियों का वरणन किया जाता है मियोर मुरैन निर्तिया में तीसरे यहां पर कुरु जोगी यह एक प्रकार का हास्य निर्त्य या मनोरंजनात्मक निर्त्या है जो कि रम्मान मौच्छों में आयुजित किया जाता है तो कुरु जोगी जो निर्त्या किसे संब्दित है हास्य और मनोरंजनात्मक कुरु कि यह होती है घास होती है ठीक है पुंप्भादयान यह किसमें हैं जो टिभद के व्याइपारी है उन पर यह आन्टारी तरह यह दिल्ली में क्या हुआ यहां पर रमान उत्षाव का आयोजन किया गया तो कम कीया गया दिल्ली में यहां पर रमान को विसदरोवर कब गोशिद किया गया 2 अक्टबर 2009 को यूनिस को द्वारा क्यों कि काफी परसिद्ध ये मैं लग संस्कृति उत्राखन के जो संस्कृति है उस द्रिश्ट से काफी इंपोर्टन्ट है रमान महोथ्षव जो कि चमोरी जनपद में आउजित कहा जाता है और उसके बाद कहा है 2016 में जो गनतन तर दिवसपद 26 जनवरी 2016 गनतन दिवसपद परेड निकलती है एक रेली निकलती है जैसे इस बार कहा था केदार खंड था 2021 में मैंने आपको करन्ट फिर्स वारी वीडियो में बताय था और इसके बारे भी मैंने वहाँ पर आपको बताय था तो जो 2016 की 26 जनवरी 2016 की जो जहांकी थी उतराखन की वो कौन थी तो वो रमान महोथ्षव पर ही आधारित थी तो 2016 में गंतन देश की मोथ्षव पर उतराखन राज की और से रमान महोथ्षव की जहांकी परदर्शित की गई थी तो यह important fact है जो आपको note करने हैं उसके बाद यह परमुख क्या होगे मेले और महोथ्षव होगे अब बात करने हैं यहां पर चमोरी जन्पत की जो परमुख यात्रा है तो सबसे परसिद्ध यात्रा कोन है चमोरी जन्पत की नंदा देवी राजात यात्रा तो नंदा देवी राजात यात्रा जो की परतेग 12 वर्स में आयुद की जाती है और यहाँ पे इससे पहले नंदा देवी राजात कब आयजुद की गई तो वो की गई थी 2014 में और प्रतेक 12 वर्ट सो बादे आयजुद होती है तो जो नेक्स्ट यात्र होगी 2026 में हो सकती है तो 2026 में इससे पहले लाश्ट में कवी थी 2014 में तो यह भी आपको नोट करना है अब देखो जो नंदा देवी राजा त्यात्रा है यह है नंदा देवी से सम्मंध है नंदा देवी जो पारवती है उन्हीं को नंदा देवी मान जाता है तो नंदा देवी का जो मायका मान जा तो इस जो यह नंदा देवी राजा त्यात्रा है इसमें क्या होता है कि नंदा देवी यानि जो पारवती होती है नंदा देवी को माई के से ससुराल भेजा जाता है तो यहां पे नोटी गाउं से यात्रा शुरू होती है और कहां पहुंचती है यह होमकुंड पहुंचती है होमकुंड के आगी क्या है बहुत सारे परवत हैं कुलमा के वो हिमालाई छेतर हिमालाई का वो हिस्सा है तो यहाँ पर नंदा देवी राजात यातरा चमुली के कासवा गाउं के पास इस तो नोटी से शुरू होती है वो हमकुंड तक पूँचती है और टोटल यह जो मार्ग है लगबग 280 किलोमीटर की यातरा है जिसमें कितने दिन लगबग ? 19-20 दिन में यह यातर क्या हो जती है complete हो जाती है 19-20 दिन लगथे हैं इस यातरा में और 280 किलोमीटर में चलना बड़ता है अब जो को इस जो नन्दा Δेवी राजात्यात्रहए इसमें एक परसित्ध क्या है 4SING वाला खाड़ू यानि-4SING या खाड़ू जब यात्र आयूत्ष होने वाले होते तो कहीं न कहीं ये चोसिंग्या खाडू वाँ पर गाउं में मिल जाता है आसपास की गाउं में चार सिंग वाला खाडू यान जिसको चोसिंग्या खाडू का जाता है और इस चोसिंग्या खाडू भी क्या होता है कुछ भी मलब भेंट देनी होती है जो देवी को सारी चीजें उसमें उसके पीठ वे बांधी जाती है और वो चोशिंग या खाड़ू भी अपने साथ ले जाए जाता है और जब जो अंतिम पड़ाव है यात्रा का होमकुंड तो होमकुंड के आगे कोई भी ब्यक्ति नहीं जाता है होमकुंड के आगे जो ये चोशिंग या खाड़ू है वो अकेले यात्रा में सफर करता है अकेले जाता है और उसके बाद वो हिमालाई के और निकल जाता है बाकि वहाँ से जो अनलोग होते हैं वो दूसरे मार्ग से वहाँ पर क्या आ जाते हैं वापिस आ जाता है तो चोशिंग्या खाडू किस सम्मंद्ध है नंदादीवी राजा त्यात् नोटी से प्रारम होती है वो अन्तिम पड़ाव होमकुंड में समाप्त होती है यहां से चोशिंग्या खाडू अकेले हिमालाई की और निकल जाता है वो अनलोग दूसरे रास्ते से वापस आ जाता है जैसे मैं आपको बता चुका हूँ अब देखो यहां पर जो इसलिए जो तीन पार्ट है वो नहीं देखे हैं तो उनको आप जरूर देखेगा तो हमकुंड यह आपका तिर्चूल प्रवत की तलाटी में बसा हुआ है और नंदादीवी राजा त्यात्रा का नेतरत्वा कौन करते हैं तो मान जाता है कि जो कास्वा गाव है वहां पे अचांदपुर गड़ में आपको पता है कि जो नियू रखे गए वो चांदपुर गड़ में रखे गई थी। पहलारमस में एक बहुत सकते साल राजा होय आजेपाल जिन होने चांदपुर गड़ से राजधानी इस थानंतरित की और उन्हों को इतियास में कई बार बहा ह चुका हूँ तो अजयेपाल का एक भाई था जिस जो वहीं चांदपुर गड़ रहा याजेपाल तो चांदपरुगर से निकल गया और उसने बाद में सिनगर बसाई अपने राजदानी लेकिन अजयेपाल के एक जो वही रह गया तो उसी आजेपाल के छोटे भाई के वनसज है यहां पर कांसवा गाउ में तो मलग उस राजगराने के जो राज कुमर है वही इस यात्रा का क्या करते हैं नेत्रत्व करते हैंALद Yay यहां पे यात्रा भी complete हो गया और आपका मेले भी complete हो चुके हैं और इसमें प्रसाशनिक धाचाम आपको पहले part 1 में ही बता चुके हैं तो लगवग सभी topic complete हो चुके हैं अब देखो कुछ यहां पे जैसे प्रमुक संस्थान यह है इस पे मैं special video बना रखूँ तो आप देख में क्या बना चुका हूं इस special video पहले ही बना चुका हूं तो आज से करते हैं दोस्तों आपको इस सीरीज पसंद आ रही होगी आपको समझ में आ रहा है कैसे आपको इस सीरीज लग रही है कमेंट वोक से अमने राइस जरूर दे और वीडियो को अधिक से दिक सेर जरू करे ताकि सभी अब्यरती जो यहां पर तयारी करना चाहरे हैं वो हमसे जुड़ सकें तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ अब तक ले धन्यवाद